हेलो दोस्तों, अगर आप railway group d परीक्षा में 2022 में एग्जाम दे रहे हैं तो आपके लिए मैं 25 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आया हूं जो हमेशा से railway group d exam में पूछे जा रहे हैं। तो आप एक बार अगर इस एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं, एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो ये क्वेश्चन देख लीजिए एक बार और रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन और इसी टाइप से क्वेश्चन हमेशा से पूछे आते जा रहे हैं, वो भी railway group d में। तो एक बार ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दूसरा प्रश्न है, भारत का कौन सा शहर 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र की मेजबानी करेगा? तो पहला है ऑप्शन कोलकाता, दूसरा ऑप्शन है चेन्नई, तीसरा ऑप्शन है नई दिल्ली, चौथा ऑप्शन है मुंबई। अगर आपको आंसर पता होगा तो डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में कीजिए, कमेंट कीजिए। तो आप लोगों को मैं बता दूं, जो भारत का शहर जो 2023 में ओलंपिक समिति का मेज़बानी करेगा उसका आंसर है फोर, यानी कि मुंबई। मुंबई शहर है 2023 में आप लोगों का ओलंपिक समिति सत्र की मेज़बानी करेगा। तीसरा प्रश्न है, कार्ल सेगन कौन था? तो ऑप्शन नंबर वन है एक अमेरिकी खगोलशास्त्री था, दूसरा ऑप्शन है ब्रिटिश भौतिक विज्ञानी था, तीसरा ऑप्शन है फ्रांसीसी, चौथा ऑप्शन है अंतरिक्ष यात्री। तो आंसर आपको पता पता होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और इसका आंसर है एक अमेरिकी खगोलशास्त्री। चौथा प्रश्न है, डब्ल्यू एल ए एन का पूरा नाम क्या है? तो पहला ऑप्शन है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क, दूसरा ऑप्शन है वाइड लोकल एरिया नेटवर्क, तीसरा ऑप्शन है विंड लाइट एटमॉस्फेरिक नेचर, चौथा है वायरलेस लोकल एरिया नोड। तो अगर आपको आंसर पता है तो डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और इसका आंसर है first wireless local area network. Next प्रश्न है, कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? तो आंसर है, सॉरी, पहला ऑप्शन है लाइसोसोम, दूसरा है राइबोसोम, तीसरा है न्यूक्लियोसो न्यूक्लियोसोम, चौथा है गोल्जिकाय। तो अगर आपको आंसर पता होगा तो डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और आपको इसका आंसर मैं बता दूं कि कोशिका की आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहते हैं। छठवां प्रश्न है, किसी पिंड के विरामावस्था में रहने पर इसमें क्या निहित हो सकता है? तो पहला ऑप्शन है वेग, दूसरा ऑप्शन है ऊर्जा, तीसरा ऑप्शन है गति, चौथा ऑप्शन है संवेग। तो अगर आपको आंसर पता है तो ग-, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और इसका आंसर मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका आंसर है कि अगर किसी कोई पिंड है जो विरामावस्था पर रहती है तो उस पर ऊर्जा निहित होती है, वेग, गति, संवेग ये सब नहीं होता। विरामावस्था है तो उसमें केवल ऊर्जा निहित होती है। सातवां प्रश्न है, शिगमो क्या है? तो पहला ऑप्शन है गोवा का बसंत ऋतु का महोत्सव है, दूसरा ऑप्शन है नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, तीसरा ऑप्शन है एक प्रकार की रंगोली है, और चौथा ऑप्शन है भगवान शिव के नामों में से एक है। तो अगर आपको उत्तर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और इसका आंसर आप लोगों को मैं बता दूं कि शिगमो गोवा का बसंत ऋतु का एक महोत्सव है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडिडास ने महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन है रानी रामपाल, दूसरा ऑप्शन है पीवी सिंधु, तीसरा ऑप्शन है मनिका बत्रा और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और मैं आप लोगों को बता दूं कि एडिडास ने महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए मनिका बत्रा के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व के कुल भूभागीय क्षेत्रफल में भारत की भागीदारी कितने प्रतिशत है? तो इसका ऑप्शन है 2.4 परसेंट, दूसरा ऑप्शन है 16.4 परसेंट, तीसरा ऑप्शन है 3.5 परसेंट और चौथा ऑप्शन है 19.2 परसेंट। तो आप लोगों को अगर आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और आप लोगों को मैं बता दूं कि विश्व के कुल भूभागीय क्षेत्रफल में भारत की भागीदारी का परसेंट है 2.4 परसेंट। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? ये नेक्स्ट प्रश्न है। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? तो पहला है प्रतिफल, दूसरा ऑप्शन है अवकारक, तीसरा ऑप्शन है अभिकारक, चौथा ऑप्शन है ऑक्सीकारक। तो अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि अभिक्रिया, किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ अभिकारक कहलाते हैं। तो अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जो लाल बटन है उसको दबा दो यार और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरे हर एक वीडियो जो अपडेट डालता रहूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, क्योंकि इस चैनल पर ग्रुप डी को लेकर के हर एक नई नई अपडेट और उसकी तैयारी होते रहेगी। आपको daily new new MCQ question आपको देखने को मिलेगा। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षक नियतांक का मात्रक क्या है? तो ऑप्शन एक है न्यूटन मीटर प्रति किलोग्राम, दूसरा ऑप्शन है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर, तीसरा ऑप्शन है न्यूटन मीटर प्रति किलोग्राम स्क्वायर, तो चौथा ऑप्शन है मीटर मीटर सेकेंड प्रति स्क्वायर। तो अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका ऑप्शन दो इसका आंसर है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि, यानी कि इसका ऑप्शन है सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर है, विटामिन की कमी की वजह से होता है और मस्तिष्क की कैंसर है, और चौथा ऑप्शन है प्रोटीन के अधिक सेवन के कारण होता है। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और इसका ऑप्शन है ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर होता है। तो ये है इसका उत्तर। अभी तक मैं आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर एक अपडेट आपको मिलती रहे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल के चांदी के सिक्कों को क्या कहते थे? तो ऑप्शन एक है दिनार, दूसरा ऑप्शन है रुपयक, तीसरा ऑप्शन है शतमान, चौथा ऑप्शन है कर्षापण। तो अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वैसे है गुप्त काल के चांदी के सिक्कों को रुपयक कहते थे, ये इसका आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर टू।
किस भारतीय तीरंदाज ने 21वीं एशियाई चैंपियनशिप की महिला व्यक्तिगत रिकर्व स्पर्धा में स्वर्ण पदक अपने नाम किया है? तो इसका ऑप्शन है लक्ष्मी रानी और दूसरा ऑप्शन है डोला बनर्जी, तीसरा ऑप्शन है दीपिका कुमारी, चौथा ऑप्शन है अंकिता भक्त। तो अगर आपको ऑप्शन पता है तो कमेंट कीजिएगा। तो इसको ऑप्शन मैं बता दूं कि तीसरा ऑप्शन दीपिका कुमारी, यानी कि दीपिका कुमारी ने इक्कीसवीं एशियाई चैंपियनशिप की महिला व्यक्तिगत रिकर्व स्पर्धा में स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो इसका पहला ऑप्शन है <clears throat> विलियम हॉकिंस, दूसरा ऑप्शन है एंटोनियो मुनसेराट, चौथा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है टॉमस रो, चौथा ऑप्शन है निकोलो मनुची। तो अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट कीजिएगा। वैसे आप लोगों को बता दूं कि औरंगजेब के काल में यूरोपीय यात्री निकोला मनुची भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार 2022 द्वारा सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शन है इसका केन घोष, दूसरा है विशाल भारद्वाज, तीसरा है अनुराग कश्यप और चौथा है एस एस राजामौली। और तो आप लोगों का अगर आंसर पता है तो कमेंट कीजिएगा। तो आप लोगों को मैं बता दूं केन घोष यानी कि ऑप्शन नंबर एक को अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार 2022 द्वारा सर्वश्रेष्ठ निर्देशक की पुरस्कार से सम्मानित किया गया है केन घोष को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलयालम के किस कवि ने साहित्य जगत की में उत्कृष्ट योगदान हेतु पचपनवा ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता है? तो ऑप्शन नंबर एक है पुरुषोत्तम विलीमाले, दूसरा है अक्कितम अच्युतन नंबूदरी, तीसरा है शमीम हनफी और चौथा है ओ एन सी कुरुप। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कृपया करके कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो इसका आंसर आप लोगों को मैं बता दूं कि अक्कितम अच्युतन नंबूदरी ने साहित्य जगत में उत्कृष्ट योगदान हेतु पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेघना निम्नलिखित में से किन दो नदियों की सम्मिलित धारा है? तो पहला ऑप्शन है गंगा और यमुना, दूसरा ऑप्शन है गंगा और सोन, तीसरा ऑप्शन है गंगा और गोमती, चौथा ऑप्शन है गंगा और ब्रह्मपुत्र। आपको आंसर पता है तो कमेंट कीजिएगा। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि मेघना गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का सम्मिलित धारा है, इसी को मेघना करके बोलते हैं। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, यानी कि जो लाल बटन है उसको दबाया नहीं तो दबा दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों को नई नई अपडेट इस चैनल पर मिलते रहेगी ग्रुप डी से लेकर के या नई नई क्वेश्चन, यानी कि डेली आप लोगों को रिवीजन के लिए इसमें क्वेश्चन मिलती रहेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने 11 मई 2019 को कौन सा दिवस मनाया था? तो ऑप्शन नंबर एक है राष्ट्रीय रक्षा दिवस, दूसरा ऑप्शन है राष्ट्रीय अनुसंधान दिवस और तीसरा ऑप्शन है राष्ट्रीय प्रयोग दिवस, चौथा ऑप्शन है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। तो अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और इसका आंसर आप लोगों को मैं बता दूं कि डीआरडीओ ने 11 मई 2019 को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया था। नेक्स्ट प्रश्न है, 2022 शीतकालीन ओलंपिक खेलों में चीन ने कितने पदक जीते थे? तो इसका ऑप्शन है कि 9, दूसरा ऑप्शन है 12, तीसरा ऑप्शन है 15, चौथा ऑप्शन है 18। अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और आप लोगों को मैं बता दूं, 2022 शीतकालीन ओलंपिक खेलों में चीन ने 15 पदक जीते थे, यानी कि ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसदीय कार्यवाही के चालू होने पर निवर्तमान लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता रहा है? तो पहला ऑप्शन है वीरेंद्र कुमार, दूसरा ऑप्शन है ओम बिरला, तीसरा ऑप्शन है अधीर रंजन चौधरी, चौथा ऑप्शन है सुमित्रा महाजन। तो आप लोगों को मैं बता दूं, इसका ऑप्शन है और आंसर है ऑप्शन नंबर 2 ओम बिरला ही संसदीय कार्यवाही के चालू होने पर निवर्तमान लोकसभा की अध्यक्षता करता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? तो ऑप्शन नंबर 1 है गुलाम वंश, दूसरा है सैयद वंश, तीसरा है खिलजी वंश, चौथा है लोधी वंश। तो अगर आपका इसका उत्तर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वैसे आप लोगों को मैं बता दूं, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश लोधी वंश था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसमें डीएनए उपस्थित है? तो पहला ऑप्शन है जीन, दूसरा ऑप्शन है राइबोसोम, तीसरा है रिक्तिकाएँ, चौथा है गोल्जी। तो अगर आपको उत्तर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं कि जीन होती है उसमें डीएनए उपस्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी महिला एशिया कप में भारत ने कौन सा पदक जीता है? तो पहला ऑप्शन है स्वर्ण पदक, दूसरा ऑप्शन है रजत पदक, रजत पदक, तीसरा ऑप्शन है कांस्य पदक, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको उत्तर पता है तो कमेंट कीजिए। और वैसे आप लोगों को मैं बता दूं कि भारत ने महिला एशिया कप में कांस्य पदक जीता था। अगर आपको उत्तर पता है तो कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबरीमाला निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? पहला है ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, दूसरा है केरल, तीसरा है तमिलनाडु, चौथा है कर्नाटक। अगर आपको उत्तर पसंद पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो इसका आंसर है सबरीमाला आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो ये था आज का 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो आई होप आपको पसंद आया होगा और आपको नई नई सुझाव या इसका उत्तर आप लोगों को गलत लगता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और अपना अपना सुझाव दीजिएगा। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन है, मतलब कोई भी मेरे चैनल में अगर ग्रुप डी से लेकर के या गवर्नमेंट जॉब से लेकर के अपडेट डले तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा कुछ न कुछ गवर्नमेंट जॉब से लेकर के अपडेट, डेली अपडेट आती रहेगी। तो ये था आज का वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।